आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solution पाओ। Download now.
Hello, welcome to Doubtnut. Today's question is fill in the blank with correct option. तो हमें नीचे सेंटेंस है जिसमें कि ब्लैंक स्पेस है, उसे हमें फिल आउट करना है। और हमारा सेंटेंस है Avi dash a few pages of this book every day before he goes to sleep. And our options are option A read, option B is reading, option C reads, option D does read. तो यहाँ पे हमारा जो गिवन सेंटेंस है वो प्रेजेंट टेंस में हमें बता रहा है कि रोज पास्ट टेंस में हमारा हो जाएगा फिर ये कि एवरी डे वो बुक के पेजेस पढ़ रहा है, फ्यू पेजेस। तो इस वजह से हमारा जो option ए है रीड, ये प्रेजेंट टेंस में यूज तो होता है लेकिन पास्ट टेंस के साथ नहीं होता है, तो इस वजह से ये होगा नहीं। और इज रीडिंग भी हमारा प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस टेंस में होता है यूज, यानी कि कोई चीज प्रेजेंट में हो रही हो लेकिन कंटिन्यू भी हो रही है साथ ही साथ। रीड्स हमारा पास्ट पार्टिसिपल फॉर्म में यूज होता है, जब कोई चीज हमारी प्रेजेंट में चल रही हो और उसको हम बता रहे हैं पास्ट टेंस में। डज रीड हमारा फ्यूचर टेंस में हो जाएगा, तो इस वजह से ये भी नहीं होगा। तो इसके अकॉर्डिंग हमारा जो करेक्ट आंसर हो गया वो हो गया option C reads. और हमारा सेंटेंस हो गया Avi reads a few pages of this book every day before he goes to sleep.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।